Hi friends and welcome back to bank exam study.com तो आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ IBPS RRB Officer Scale 1 के exam के बारे में 2017 में जो होगा उसकी various dates, exam का pattern, जो study material आपको कौन कौन सा follow करना चाहिए क्या plan है मेरा, तो इस सब के बारे में मैं आप सब से बात करने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले बता दो, मेरा नाम है रमन्दीप सिंग और पर चले 5 सालों से मैं bank exam study पर काम कर रहा हूँ अभी तक अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो पहले subscribe का button दबाते हैं लाल रंग का तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले age requirement ये आप लोगों से clear करनी बहुत जरूरी है अगर मैं इंड में बताऊंगा तो जिनका eligibility पूरा नहीं होता वो फिर निराज हो जाते हैं तो सबसे पहले candidate की जो age है वो 18 से 28 के बीच में होनी चाहिए नॉर्मली जो cut-off की date होगी वो मेरे हिसाब से होगी 1 जुलाई 2017 क्योंकि जिस महिने में notification आता है उस महिने की पहली तारीक को जो cut-off date मान लेते हैं age को calculate करने के लिए scale 2 के लिए 21 से 22 साल होगी, scale 3 के लिए 21 से 40 साल so age का relaxation है थोड़ा, SCST के लिए 5 साल, OBC के लिए 3 साल और PWD के लिए 10 साल तो ये basically age का requirement है, 1 साथ 2017 तक 18 से 28 साल पहली चीज हो चुकी है तो dates के बारे में आपको थोड़ा सा बता दू, IVPS अगर आपको नहीं पता अगर अभी तक आप इस IVPS के exam, सरकारी exam, नौकरियों के exam के बारे में aware नहीं है तो आपको बता दूँ, हर साल IVPS जो है, वो एक organization है वो क्या करता है कि हर साल एक tentative calendar निकालता है कि ये date को मैं ये वाला exam होगा, ये date को ये exam होगा result इस तारीक को आएगा, means इस तारीक होगा, lotment इस तारीक होगा तारीक नहीं कह लीजिए, तकरीबन महीना बता रेते हैं महीने के किसी भी date में वो result भी निकालते हैं पूरा registration का date उनका accurate होता है तो ये मैंने उनकी site से ही निकाला है, official website से निकाला है जो starting date of registration उनने बोला है, वो बोला है July 2017 को जो है, online registration शुरू हो जाएगी यानि कि अगले महीने registration शुरू होने वाली है और उसके बाद अगर मैं exam date की बात करूँ, October 2017 अगर मैं बात करूँ कि exam की तयारी के लिए आपके पास तक्रीबन कितने महीने बचे हैं तो तक्रीबन 3 महीने हैं, आपके पास सिर्फ और सिर्फ 90 से 100 दिन हैं आपके पास पूरी तयारी करने के लिए, 9200 days चलिए, result तो इसका आता रहेगा, उसके बाद mains exam है जो वो बिलकुल एक महीने बाद होता है, 26 नवंबर को इन्होंने date पहले ही fix करकी है 26 नवंबर 2017 को mains का exam होगा, उसके बाद result आएगा, फिर interviews होंगी फेब में और April में allotment हो जाएगी, तो ये dates आपको पता होनी जरूरी है ताकि आप अपना exam की तयारी का पूरा एक plan बना पाएं तो एक इसका जो basically exam का pattern है, जो selection procedure है पहले pre-exam है, फिर mains exam है और उसके बाद interviews है pre-exam, अभी मैं आपको exam pattern के पर मैं बताऊंगा, सबसे पहले बता दूँ जो pre-exam है, वो एक allergy admission criteria है, mains exam को देने के लिए वो eligibility criteria है, जो students pre-exam tier करते हैं, उन्हें mains का exam देने का opportunity दिया जाता है, और mains का exam देने के बाद जो भी student mains का exam देते हैं, वो सब student interview देने के लिए eligible है, 80-20 का ratio होता है, 80% mains के marks और 20% interview के marks इस weights के आप से total cut-off बहता है, तो चलिए बात करते हैं प्री के exam के exam pattern की normally soft questions होते हैं, English quant reasoning और एक गंटे का, लेकिन यहाँ पे चीज थोड़ी अलग है, क्यूंकि अगर आपका English strong नहीं है, normally UP VR की belt के जो students हैं, या बेंगॉल के भी students हैं, जिनका English अच्छा नहीं है, और वो English की वज़त से fail हो रहे हैं, तो RRB में आपको try करना चाहिए, देखिए, pre में भी English नहीं है, mains में भी English और Hindi में option है, तो पहले pre की बात करते हैं, reasoning है, 40 question आएंगे, 40 mark के और numerical ability के, 40 question आएंगे, 40 mark के, और 45 minute में आपको ये 80 question करने होंगे, obviously 45 minute में 80 question तो आप नहीं कर पाएंगे, जो mains है, उसमें देखिए, 40 reasoning, 40 general awareness, 40 numerical ability, English language और Hindi में option है, आप इन दोनों में से किन ही एक को choose कर सकते हैं, और एक computer knowledge, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है, अगर मैं बात करूँ, English की, इसमें ज्यादा दर students जो UP और विहार बेल्ट के हैं, उनका score बहुत कम होता है, overall जो score है, English language में काफी कम होता है, English की अगर मैं sectional cut-off की बात करूँ, वो पिछली बार गई थी 5.75, जबकि Hindi की गई थी 14.25, इसका मतलब directly यह है, कि Hindi में students अच्छा score करते हैं, अगर आपकी English इतनी अच्छी नहीं है, तो आप Hindi चूज करें, Hindi as a option आप चूज करें, आपके select होने के chances बढ़ जाएंगे, लेकिन अगर आपने शुरू से English की ही त्यारी कर रहे हैं, तो English को ही चूज करें, लेकिन अगर आपकी English अच्छी नहीं है, बार बार English की वज़े से fail हो रहे हैं, तो Hindi को चूज करें, इतना ज़्यादा difficult paper Hindi कर नहीं होता है, असानी से आप अच्छे marks ला सकते हैं, बिना तैयारी के भी, थोड़ी सी तैयारी के साथ, आप English से कहीं better score कर सकते हैं, वही आपको बाकी तो मैं बता चुका हूँ, अभी इसके syllabus के बारे मैं बताऊंगा, syllabus अगर आपने IBPS, PO वगरा की तैयारी करी हो, तो syllabus काफी same है, syllabus की अगर मैं बात करूँ, आपको शुरू करना पड़ेगा average से, average के बाद यहाँ पे simplification इसी के साथ ही है, simplification का chapter बहुत important है, और approximation का एक chapter है, ये भी बहुत important है, 5 mark के question इन में से बिल्कुल आते ही आते हैं, अरबर 5 से 10 mark तक के, और जो pre का paper है, उसमें तो ये दोनों chapter में से, simplification और approximation में से, 5 से 5 mark तो आपके पके हैं, ratio proportion, इसमें से आपके LEG, ये एक-दो mark के questions आते ही आते हैं, stock, sensor इतना important नहीं है, लेकिन कभी कभार एक-दो questions आजाते हैं, time and work, mixture allegation, pipe and system, इन में से एक ही तरह का method यूज़ होता है, एक ही तरह का logic यूज़ होता है, और इन में से आपके LEG, ये दो से तीन mark आपके यहाँ पे बनते हैं, pre में भी और mains में भी, time, speed and distance, problem based on ages, ये बिल्कुल same type के इन में के logic यूज़ होता है, और इसमें आप कहले जी, एक या दो mark के questions आपको इन chapters में से देखने को मिल सकते हैं, यहाँ पे percentage है, percentage और fraction कहा लिज़े, percentage है और fraction इसी का ही एक part है, fraction का chapter है जो, इसमें से अगर आपको directly question देखने को नहीं मिलते, लेकिन इसका concept जो है, वो सीधा सीधा data interpretation में use होता है, और data interpretation pre में भी आती है, और mains में भी आती है, फिर भी कई बार direct इसमें से एक दो mark के question आ जाते हैं, लेकिन इसका DI में बहुत ज़्यादा use होता है, percentage के chapter का, even approximation के concepts का, partnership एक दो questions आते हैं, बहुत simple questions आते हैं, clocks में से कभी आते हैं, कभी नहीं आते हैं, permutation combinations, mains में आते हैं, आप कहले जीए, एक दो mark के questions, permutation combination and probability में से आ जाते हैं, यह probability यहाँ पे भी है, आप कहले जीए, इसको जोड़ लीजिए, permutation combination के साथ, simple and compound interest में से, आप कहले जीए, एक दो mark के question कभी कभार आ जाते हैं, हमेशा नहीं आते हैं, profit and loss में से, हमेशा एक से दो question जो हैं, आते हैं, algebra के लीजिए, mains में आते हैं, लेकिन normally मिझे देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन कुछ कह नहीं सकते हैं, इस बार आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं, तो 0 to 2 mark इसको मैं लेकर चल रहा हूँ, data interpretation बहुत important रहता है, pre के लिए भी और mains के लिए भी, 2 से 3 set आते हैं, 10 से 15 मा का पकड़ के चलिए, pre के लिए भी और mains के लिए भी, equations से मेरा मतलब है, quadratic equations, यह अगर आते हैं, तो सीधा 5 मा के भी आ जाते हैं, नहीं आते तो 0 आते हैं, quadratic equations, data sufficiency कभी कबार आती है, कभी कबार नहीं आती, तो यह basically आपका syllabus है, quantitative aptitude का, numerical ability जिसे आप कहते हैं, pre के लिए और mains के लिए, इसके बाद बात करते हैं, reasoning की, reasoning में अगर मैं chapters देखू, इसमें बजाला तर students को बहुत confusion होती है, कौन से study material follow करें, कौन से chapters करें, बिल्कुल clear नहीं होता students को, तो आज में आपको clear करने वाला हूँ, कि आपको exactly पढ़ना क्या चाहिए, coding, decoding, आप कह लिए जिए कि 0 to 5 mark, कभी आते हैं, कभी नहीं आते हैं, तो 5 mark है, बहुत simple chapter है, scy log, ये भी आज कल reverse eye log भी आने लग गया है, लेकिन वो mains के level में आता है, अगर आता है, तो 5 mark का नहीं आता तो बिल्कुल नहीं आता है, same चीज़ apply होती है, machine input output में आती है, तो 5 mark की नहीं तो नहीं आती, puzzles जो है, ये 5 से 10 mark पकड़ के चलिए, sitting arrangement 5 से 10 mark पकड़ के चलिए, 1 से 2 set आते हैं, sitting arrangement 1 से 2 set आते हैं, बाकी के जित्रे भी chapter लिए, data sufficiency आती है, तो कई बार 0 तू 5 mark आती है, तो सीधा 5 mark की आती है, और ये तीनों अगर आते हैं, तो सीधा 5 mark के नहीं आते हैं, और बाकी के जो chapter है, direction sense, blood relation, problem based on ages, ranking, इसका आप कहे लिजिए, कभी आते हैं, कभी नहीं आते हैं, एक एक दू-दू-दू mark के आते हैं, ये ठीक है, तो इनको अब 3-4 mark पकड़ के चलिए, 3 से 4 mark हर बार ये आई जाते हैं, 0-3 ना लिजिए, अब ले लिजिए, 2-5 ले लिजिए, 2-3 mark के, ये आते हैं, चप्टर में, rankings, blood relation, simple simple questions आते हैं, तो आगे करते हैं, English, English का आप कह लिजिए, कि 3-4 हिसों में बटा हुआ है, पहला तो reading comprehension, ठीक है, ये मैं mains की बात कर रहा हूँ, प्री में तो English है ही नहीं, mains की बात कर रहा हूँ, हिंदी के लिए, मैं एक और अलग से वीडियो बनाऊँगा, कि हिंदी में आपको क्या-क्या प्रिपेर करना चाहिए, English की अगर मैं बात करूँ, वो ही reading comprehension, theme detection, passage completion, conclusion, deriving conclusion, या आप कह लिजिए, 10 माक जो है, आपको यहां से मिलेंगे, 5 माक, और अगला जो है, grammar, spotting errors, जो है, कई बार ये सीधे-सीधे 10 माक के आ जाते हैं, active force, विए वैसे normally आती नहीं है, लेकिन आती है, तो 5 माक के सीधे आ जाते हैं, तो ये सीधा-सीधा, आपका सीधा-सीधा से syllabus है, reading comprehension कई बार दो-दो भी आ जाती है, आपका सीधा reading comprehension दो आ गई, 10 और 15 माक का सीधा reading comprehension आ जाता है, कई बार theme detection अलग से 5 माक आ जाता है, para compilation कई बार आ जाता है, कई बार कह लिजिए, para jumbles अलग से आ जाता है, इसके हम अलग अलग chapters के हम videos बना रहे हैं, daily videos upload कर रहे हैं, please हमारा जो mega preparation course है, उसको follow कीजिए YouTube पे भी, और हमारी application GK Digest पे भी, तो general awareness की बात करता हूँ, general awareness basically तीन हिस्सों में बटा हुआ है, static GK, banking awareness and current affairs, ये तीन हिस्सों में हमारा पूरे का पूरा general awareness बटा हुआ है, static GK में वही simple से topic आते हैं, कि various cities in India, क्या-क्या नाम popular है, rivers in India, जो mountain ranges है, कौन से शहर में, क्या मतलब किस चीज के लिए popular है, weed सबसे ज़्यादा कहां होता है, या museums, popular museums के बारे में पूछ सकते हैं, religious places उसके बारे में पूछ सकते हैं, तो basic static GK है, अपके LEG1 constitution के बारे में थोड़ा बहुत पूछ सकते हैं, basic basic अपके LEG1 static GK जो change ज़्यादा नहीं होता है, तो इसके बारे में ज़्यादा पूछा जाता है, banking awareness, banking awareness जो latest banking के topics हैं, जिसके बारे में हम regularly चैनल पे भी डालते हैं, और अपनी website bankexamstudy.com पे हम regularly, monthly banking awareness का एक PDF भी बना के डालते हैं, उसको आप पढ़ते रीजिए, तो banking awareness का जो regular आपका capsule है, वो बिल्कुल इसको follow कीजिए और आपका cover हो जाएगा, GK Digest हमारी Android application है, इसको search करके इसको install अप कर लीजिए, तो आपका ये सारे का सारा जो है, वो cover हो जाएगा, इसका एक ही book है, एक बांग से आपके सारे निशाने लग जाएगे, तो सारा cover हो जाएगा, current affairs, daily current affairs हम यहाँ पे GK Digest पे update करते हैं, डेली भी update करते हैं, weekly PDF भी देते हैं, और monthly PDF भी देते हैं, और daily quizzes भी होते हैं, तो general awareness के लिए और ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, और हम अल्रेडी डेली बहुत सारा काम कर रहे हैं इस पे general awareness पे, तो GK Digest हमारी application है, इसको install कर लें तो आपका सारे का सारा general awareness कवर हो जाएगा, computer knowledge की बात करता हूँ, ज़्यादा दर students को computer knowledge का जो syllabus है, वो ही clear नहीं होता है, बहुत असा paper होता है, basic computer hardware software के बारे में पूछा जाता है, कि क्या different devices होती हैं, आजकल थोड़ा paper difficult आने लग गया है, तो basic functionality of MS Office, जो various, आप कह लीजे, short cuts वगरा है, या various functions है MS Office के, उसके बारे में भी एक दो questions आ जाते हैं, जो आजकल hacking वगरा बहुत popular हो रखी है, ransomware क्या होता है, virus क्या होता है, virus or warm में क्या difference है, ये basic basic, इसमें से 2-3 questions आपको देखने को मिल सकते हैं, database ज़्यादा तर students नहीं करते हैं, लेकिन इसमें से 2-3 questions आपको हर साल देखने को मिलते हैं, DBMS क्या होता है, ARC DBMS क्या होता है, तो ये सब इसमें से 2-3 questions आपको देखने को मिल सकते हैं, networks and communication, network topologies क्या होती है, अभी कबार नहीं आता है तो internet की terms and services जो latest trending में होता है जो trend कर रहा होता है internet पे उसके बारे में दू-तिन सवाल पूछ लिए जाते हैं एक बार तो ये भी पूछ लिए गया था कि android है क्या है ये तो एक software है तो ये भी एक question आया था आज से दो साल पहले बहुत basic से पूछे जाते हैं और फिर window के operating system के बारे में एक तोड़ा सब पूछ लिया जाता है उसके various जो कह लिए जिये की control panel कहा होता है मतलब अलग अलग tools के बारे में पूछ लिया जाता है टास्क manager क्या होता है टास्क manager कूले के लिए क्या आप को shortcut दबाना जाहिए तो इस सब के बारे में भी दो तिन questions आजाते हैं तो ऐसे करके आपका total बीस माग का बन जाता है last year की cut-off की बात करूँ तो यह देखिए final जो means की cut-off ती यह last year की जो कहली जीए यह गई थी state wise होती है कैली जीए कि सबसे ज्यादा जो होती है दिली में काफी ज्यादा चली जाती है cut-off लेकिन अभी यहां पर देखिए पंजाब में भी बहुत ज्यादा गई थी जहां से मैं belong करता हूं पंजाब में बहुत ज्यादा जाती है normally गुजराथ में और महाराष्ट्रों में cut-off बहुत कम जाती है कि वहां के लोग ज़्यादा exam देते नहीं है देखिए 89.25 cut-off गुजराथ में बहुत कम جाती है अगर यहां पर क्यों जाता है लेकिन normally गुजरात और महाराष्ट्रों में cut-off कम जाती है तो देख लीजिए यह cut-offs है state-wise cut-off है डेली की अगर गई होगी तो मैं assume करता हूँ यह मद्यबर्देश से भी कई बर ज्यादा जा सकती है 110-112 डेली की भी गई होगी तो मेरे पास अभी यहाँ पे अवेलिबल नहीं है तो यह cut-off है basically तो अभी मैं आपको बता आता हूँ कि आपको study material क्या-क्या follow करना चाहिए GK के लिए GK Digest हमारी Android application है इसको बिल्कुल follow कर लीजिए आँखे बंद करके follow कीजिए अगर आपको यह videos पसंद आ रही है अगर यह videos को आप regularly follow कर रहे है तो GK Digest Android application आपको बिल्कुल पसंद आएगी GK का आपकी सारी cover होगी वहाँ पर इवन बाकी जो subjects हैं Quant, Reasoning, English इन सब के बारे इन सब के लिए अलग-लग हम articles डालते हैं लग लग हम PDFs upload करते हैं तो GK Digest अपनी install करके जरूर रखी आपको जरूर पसंद आएगी तो second मैं आपको बताऊं कि Smart Prep Kit Bundle है हमारा की बुक्स का जो भी हम research करते हैं यहां Bank Exam Study में बैटके हम उसकी e-books बनाते हैं आप वो purchase कर सकते हैं प्रिंट कर सकते हैं ऑनलाइन पढ़ सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं और thirdly हमारा IVPS PO का Mega Preparation Course है आप कहेंगे कि आराज B के लिए IVPS PO क्यों हैं लेकिन हम IVPS PO है इस exam के लिए हम dedicated होके हम सभी teachers जो हम 4 teachers हैं हम dedicated होके इस exam के लिए पूरा course जो है उस पे हम काम कर रहे हैं डेली हम 2-3 वीडियोज अपलोड करते हैं और further आप कह लिए जी नोट्स बना रहे हैं डेली डेली 4 quizzes जा रहे हैं और mock test जो है दस हम mock test already बना चुके हैं हजारों students उन mock test को avail कुर चुके हैं दे चुके हैं वो mock test और आपके लिए जी के हम और भी बहुत अच्छे से अच्छा material लाने की कोशिश कर रहे हैं बहुत सारे students हमें अपने doubts बेज़ रहे हैं हम उन doubts को अपनी videos के जरीए उन तक पहुंचाते हैं बहुत एक आपके लिए जी sophisticated way में हम काम कर रहे हैं videos, BDS, quizzes, mock test सब कुछ एक अच्छे तरीके से चल रहा है ये एक traditional coaching institute की तरह नहीं चल रहे हैं हम एक proper way में चल रहे हैं कि रोज रात को 9 को बज़े के तकरीबन हमारी class होती है और फिर आपके लिए जी एक दिन के अंदर अंदर आपको course है, इसका link भी आपको नीचे description में मिल जाएगा अगर आपकी कोई doubt या problem है ये आप हमारा क्या केजिए ये मेरा number है आप call कर सकते हैं, यहाँ पे कभी भी ठीक है ये मेरा number है और रमन at the rate of bank examstudy.com ये मेरा email ID है अगर आपको कुछ समझवे नहीं आ रहा है तो आप please मुझे email भी कर सकते हैं phone कीजिए वैसे, कोई बात नहीं है हम लोग बिल्कुल phone उठाते हैं सुबा 10 बजे से लेके 6 बजे से 10 a.m. to 6, 10 to 6 हम जो है, phone को हर एक phone को उठाते हैं अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो please नीचे comment कीजिए comment घरना जरूरी है comment कीजिए अगर आपको नीचे कुछ यहां पे कुछ समझ नहीं आया तो नीचे comment कीजिए अगर आपका कोई भी doubt है eligibility के बारे में study material के बारे में या exam pattern के बारे में या अगर आपको नहीं समझा रहा है खहां से start करें तो नीचे comment कीजिए comment से मुझे बहुत inspiration मिलती है कि मैं आगे क्या करूँ आप जैसे जैसे comment करते हैं वैसे मेरा एक schedule तो है कि मैं आज ये video बनाऊंगा कल ये बनाऊंगा लेकिन ये जो आपके comments है ये मुझे आप कहीजिए कि motivate करते हैं थोड़ा out of the box जैने में जो मेरा schedule है कई बार उसको मैं change करता हूँ आपकी request के हिसाब से तो please feedback अपना देते रहिए कभी मैं अगर गलती भी करूँ तो वो भी मुझे बताईए अगर नहीं सही में करने से कुछ फाइदा नहीं होता है instead of disliking the video comment करके मुझे बताएं कि मैंने कहां गलती करी है तो मैं उस गलती को सुधार हूँ हम कोई भगवान नहीं है कि हम गलती नहीं करेंगे हम गलती करते हैं अब प्लीस जो मेरी गलती में कर रहा हूँ वो भी मुझे बताएं अगर मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ तो appreciate करने के लिए भी comment करें चलिए आज के लिए इतना ही कल फिर से मलकात होगी same time Thank you